Hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel online education. मैं उपस्थित हूँ 30 जुलाई 2023 की महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट को लेकर आप लोगों के बीच बात करेंगे government college Hamirpur application submit your form again solution. Hamirpur में जिन भी विद्यार्थियों ने एमए, एमएससी, एमकॉम के कोर्सेज़ के लिए अप्लाई किया है तो काउंसलिंग के लिए उनको जो उन्होंने फॉर्म किया है तो उनको जो कमेटी है, वेरिफिकेशन कमेटी है कॉलेज की तरफ से, उनकी तरफ से एक मैसेज आ रहा है कि आप अपना फॉर्म फिर से सबमिट करें। तो इसका सॉल्यूशन क्या रहेगा इसके बारे में मैं आपको अभी बता देता हूँ। आपने कुछ नहीं करना, अपने कॉलेज को कॉन्टैक्ट करना है और कॉलेज के एडमिन से अपने फॉर्म को अनलॉक करवाना है। कॉलेज में जो एडमिशन कमेटी रहती है उसका एडमिन जो है आपके लिए फॉर्म को ओपन करवाएगा एडिट के लिए, और जैसे ही आप एडिट करेंगे तो आप अपने फॉर्म को फिर से सबमिट कर पाएंगे। इसके अलावा बात करते हैं गवर्नमेंट कॉलेज हमीरपुर में मेरिट लिस्ट। तो गवर्नमेंट कॉलेज हमीरपुर में जो मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी वो जारी की जाएगी एक तारीख को। SPU counselling, बीएड काउंसलिंग पर बहुत बड़ा अपडेट आया है। क्या अपडेट है वीडियो में बात करूंगा। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी का पीजी सिलेबस आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि अगस्त के दूसरे हफ्ते में हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की पीजी परीक्षाएं जो है शुरू हो रही है। इसके अलावा एसपीयू का जो एडमिशन लिंक है पीजी के लिए वो कब एक्टिव होगा, इसकी संभावना कब है, इस पर मैं बात करूंगा। और सुंदरनगर में पैट की खाली सीटों के लिए ऑन the spot counselling कल और लीड की काउंसलिंग जो है पूरी हो गई है, इतनी सीटें जो है खाली बच गई है। तो सबसे पहले बात करते हैं सरदार पटेल यूनिवर्सिटी का जो बीएड काउंसलिंग अपडेट है, इस पर सबसे पहले बात की जाए। अगर आप लोगों को याद होगा तो 20/7/2023 को सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था और इस नोटिफिकेशन के तहत जो बीएड की जो फीस है, बीएड के लिए अप्लाई करने को बोला गया था डिफरेंट कैटेगरी के लिए, और उसके लिए फ़ीस जो है जारी की गई थी। बीएड के लिए एसपीयू बीएड काउंसलिंग के लिए बोला गया था कि रोस्टर जो है वाइज या काउंसलिंग के लिए जाए। तो अब हिमाचल अगर आप देखें तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने, अगर आप सरदार पटेल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को देखें तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर एक सर्कुलर जो है चल रहा है जिसमें ये कहा गया है कि सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने जो ये जो जो उन्होंने ये नोटिफिकेशन जारी की थी, अब इस नोटिफिकेशन को वापस ले लिया गया है। तो यहाँ पर आप देखते हैं ये जो नोटिफिकेशन है, अगर आप इसको डाउनलोड करने की कोशिश करेंगे तो ये अभी डाउनलोड नहीं हो रहा है, लेकिन ये साफ-साफ लिखा हुआ यहाँ पर आ रहा है कि SPU Mandi has withdrawn the notification number SPU SPU Mandi, और साथ में लिखा है एकेडमिक 2023 19 192 डेटेड ये जो है जारी की गई थी 20/7/2023 को। अगर आप मेरी 20/7/2023 की वीडियो को देखेंगे तो उसमें मैंने ये बताया है कि बीएड काउंसलिंग जो है शुरू हो गई है। यहाँ पर लिखा है रिगार्डिंग काउंसलिंग और साथ में लिखा है एप्लीकेशंस, फीस, और for admissions for admission to BEd. तो इसमें ये लिखा है कि बीएड काउंसलिंग के लिए जो फीस या एडमिशन के लिए जो जो एक तरीके का प्रावधान करने को बोला गया था वो जो है एसपीयू द्वारा वो एप्लीकेशन अब विड्रॉन कर दी गई है। अब इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ ये अब ये हुआ कि अब एचपीयू ही एसपीयू के लिए काउंसलिंग करवाएगा और इसका जल्द ही एक लेटर जो है मंडे तक एक अगस्त तक इकतीस जो है जुलाई तक आप लोगों के बीच आएगा। तो आप अब परेशान ना हो अब, क्योंकि जो है यहाँ पर जो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी है उसने अपनी वेबसाइट पर ये क्लियरली बता दिया है कि जो एसपीयू के लिए उन्होंने बीएड काउंसलिंग का जो एक शेड्यूल निकाला था जिसमें उन्होंने कैटेगरी वाइज फीस भी बता दी थी, वो एप्लीकेशन उन लोगों ने वापस ले ली है। और अब मुझे लगता है एचपीयू, जिस प्रकार एचपीयू ने पिछले प्रकार जो है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए भी काउंसलिंग करवाई थी, इस इस बार भी एचपीयू ही काउंसलिंग करवाएगा। और ये सबसे बड़ी अपडेट जो है बीएड स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। अब बात करते हैं पीजी जो क्लासेस है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में पीजी क्लासेस कब से शुरू हो रही है? तो अगस्त के दूसरे हफ्ते में शुरू हो रही है PG classes. Post graduation classes जो है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में ये शुरू हो रही है अगस्त के दूसरे हफ्ते में। और अगस्त के दूसरे हफ्ते में ये क्यों शुरू हो रही है? क्योंकि नए सत्र की जो प्रवेश प्रक्रिया है वो पाँच अगस्त तक पूरी होगी और साथ में ही हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में अभी डिपार्टमेंट में जो क्लासरूम है वहाँ पर सेमेस्टर की जो परीक्षाएं हैं, सेमेस्टर की परीक्षाएं भी चली है और साथ में इकतीस अगस्त को हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में नॉन सब्सिडाइज सीट की काउंसलिंग भी होनी है। तो पीजी कोर्स में जो प्रवेश प्रक्रिया है जब ये पाँच अगस्त को पूरी हो जाएगी, इसके साथ जो परिसर में चल रही पीजी परीक्षाएं हैं डिपार्टमेंट की, तो क्लासरूम अभी खाली नहीं हो पा रहे हैं। तो इस बार काउंसलिंग और पीजी परीक्षाएं एक साथ शुरू होने से ये सत्र ऐसे एक अगस्त से शुरू होता था, लेकिन इस बार ये एक अगस्त से शुरू नहीं हो पा रहा है। तो पीजी की जो जो कक्षाएं हैं वो जो है अगस्त के दूसरे हफ्ते में ही शुरू हो जाएगी, चाहे वो प्रोफेशनल कोर्स हो। इसके अलावा जो है कक्षाएं यहीं पर लगेगी। तो ये बड़ा अपडेट है जिनका सिलेक्शन हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में हुआ है। तो अगस्त के दूसरे हफ्ते में एक इससे पहले कि आप एचपीयू जाएं उससे पहले एक नोटिफिकेशन आप लोगों को आ जाएगी। अगर आपको हॉस्टल अलॉट हो गया होगा तब तक तो आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। क्लासेस के लिए भी एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है एचपीयू का। तो अब बात करते हैं एचपीयू एसपीयू का सिलेबस। पीजी के लिए जो सिलेबस है वो आप कहाँ से डाउनलोड करें? अगर आप पीजी कक्षाओं में एमए, एमएससी, एमकॉम में पढ़ते हैं तो आपको पीजी कक्षाओं का जो सिलेबस है वो आप कहाँ से डाउनलोड करें। बात करते हैं एचपीयू जो पीजी एसपी जो है एसपीयू या पीजी का सिलेबस आप कहाँ से डाउनलोड करें, तो बहुत आसान है ये। सबसे पहले आपने गूगल क्रोम पर जाना है और जब आप गूगल क्रोम पर जाएंगे तो सबसे पहले मैं आपको एचपीयू का बता देता हूँ। तो आपने गूगल क्रोम पर जाकर एचपीयू सिलेबस जब आप टाइप करेंगे तो इस तरीके से आपके पास एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो जब आपके पास इंटरफेस ओपन हो जाएगा तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखते हैं आपको किस तरीके का इंटरफेस आएगा। या तो आपको इस तरीके से लिखा हुआ आएगा सिलेबस जो है पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप गूगल को ओपन करेंगे तो सिलेबस पर आप क्लिक करेंगे तो आप इस इस तरीके के एक इंटरफेस के पास पहुंचेंगे। या तो आप डिपार्टमेंट वाइज भी यहाँ से सर्च कर सकते हैं, जैसे जो भी आपका डिपार्टमेंट है यहाँ से डिपार्टमेंट ऑफ बायोसाइंस केमिस्ट्री, ठीक है, यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। और साथ में आप जो है कोर्स को जो है यूजी क्लासेस का है, पीजी क्लासेस का है, यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। और क्लास वाइज भी आप BA, MA, MSc, MCom, professional UG course Himachal Pradesh university के लिए सर्च कर सकते हैं। या तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, जैसे कि आपके सामने लिखा है syllabus M P Ed, syllabus M A physical, M A social work, M A sociology. इसके अलावा अगर आप देखेंगे ओल्ड सिलेबस भी यहाँ पर M A public administration, M A political science जो है यहाँ पर जो है आपके पास है 2000 से 2012 तक, ठीक है, और 30/5 जो है 2023 को ये रिलीज़ हुआ था। इसके अलावा MA Hindi, MA economics, geography, MA MSc mathematics amended syllabus है। तो आप नया सिलेबस निकालें जो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने मॉडिफाइड किया है, वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। इसके अलावा master of economics, MA political science, MA history आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। सारे के सारे सिलेबस आपको मिल जाएंगे। जियोग्राफी हो, एमएससी केमिस्ट्री हो, एमएससी फिजिक्स हो, या जो है आपके बायोलॉजी के हो, जूलॉजी के हो, सारे के सारे सिलेबस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल यदि मुझे एमएससी का सिलेबस निकालना है तो जैसे मुझे डिपार्टमेंट सिलेक्ट करना है, डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री का मुझे सिलेबस चाहिए। क्या मुझे जो है यूजी, अगर मुझे पीजी क्लासेस का चाहिए तो मुझे इस तरीके से करना है, सिर्फ सिलेक्ट जो है आपको एमएससी करना है यहाँ पर। तो देखिए आपके पास जो है रिवाइज जनरल एमएससी बायोटेक का आ गया, ठीक है, माइक्रोबायोलॉजी का आ गया, पीएचडी का आ गया, एमफिल केमिस्ट्री का आ गया, एमएससी केमिस्ट्री का आ गया 2020-21 से। अगर आपने इसको डाउनलोड करना है तो आप सिंपल, जैसे मान लो मुझे केमिस्ट्री का करना है, एमएससी केमिस्ट्री का, तो सिंपल सिलेबस पर आप डाउनलोड कर दीजिए। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने खड़ा हो जाएगा, ठीक है। ये आपके पास फैकल्टी ऑफ फिजिकल साइंसेज का सिलेबस आ गया है एमएससी केमिस्ट्री। तो इस तरीके से आप अपना सिलेबस देख सकते हैं और तैयारियां आप अच्छे से कर सकते हैं समय के साथ। अब बात करते हैं दूसरे सिलेबस की जो जो है हमारे पास सरदार पटेल यूनिवर्सिटी से संबंधित। तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के सिलेबस को देखने के लिए आपने कुछ नहीं करना है। यहाँ पर जो तीन डॉट है, क्योंकि सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के अंडर जितने भी जो एफिलिएटेड कॉलेज है, चाहे वो मंडी, कुल्लू, लाहौल स्पीति और कांगड़ा के कॉलेजेस है, वहाँ पर पीजी का जो शेड्यूल है वो चलेगा सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के अंडर, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपने सिलेबस निकालना है, ये जो तीन डॉट आपको दिख रहे हैं, यहाँ पर आपने सिंपल से क्लिक करना है इस तरीके से। यहाँ पर देखो आपको डिफरेंट टाइप का इंटरफेस दिख रहा है, आपको एडमिशन्स दिख रहे हैं। इसके अलावा जो है आपको यहाँ पर बहुत सारे, जैसे यहाँ पर सिलेबस दिया हुआ है तो मैं सिलेबस पर जैसे ही क्लिक करता हूँ, ये ये सिलेबस पर मैंने क्लिक कर दिया तो ये आपके पास सिलेबस आपके सामने आ गया है। Syllabus for examination 2022-23, click here, आपको यहाँ पर क्लिक करना है जहाँ पर ये लिखा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास एक इंटरफेस आएगा कि syllabus for examination MA history, अगर आप एसपीयू से कर रहे हैं तो इसको डाउनलोड करें। Syllabus for examination MSc physics, MA education, MA English, MA Hindi, MA economics, MA political science, MSc geography यहाँ पर अवेलेबल है आपके पास। इसके अलावा MA MSc mathematics, MSc botany, CBCS, MSc chemistry, MSc microbio, MSc environmental science, MA industrial chemistry, MSc zoology, CBCS, MCA, MEd, MBA, यहाँ पर आपको सारे के सारे सिलेबस मिलेंगे। जैसे मान लो मुझे जो सिलेबस चाहिए, मुझे चाहिए एमए हिंदी का सिलेबस, तो आप सिंपल इसको इस तरीके से डाउनलोड करें और आपके सामने एक पीडीएफ ओपन हो जाएगा। इस तरीके से आप पीडीएफ को अगर आप देखेंगे तो सिलेबस इस तरीके से आपके सामने होगा, हिंदी का सिलेबस इस तरीके से आपके सामने होगा। तो उसमें से आप सिलेबस देखें, उसके अकॉर्डिंग अपनी बुक्स जो है आप परचेज करें, ठीक है। और बुक्स परचेज करने के बाद अपनी आगे की पढ़ाई आप जारी रखें। तो ये तो थी बात HPU SPU जो है सिलेबस पर। अब बात करते हैं बाकी और अपडेट पर। बाकी जो और अपडेट है उनके ऊपर बात करते हैं हम लोग कि दूसरे जो अन्य अपडेट हैं, दूसरे जो अन्य अपडेट हैं उन पर बात करते हैं कि और कौन-कौन से अपडेट हैं। सरदार पटेल जो बीएड की बात मैं आप लोगों को कर चुका हूं पहले ही कि ये जो नोटिफिकेशन लिया था इसको वापस कर दिया है। इसके अलावा सुंदरनगर में जो पैट की सीटें हैं उनके लिए बात करते हैं। सुंदरनगर में पैट की जो खाली सीटें हैं उनके लिए जो ऑन द स्पॉट काउंसलिंग है वो कल होगी। जिनकी पैट में 150 से ऊपर अंक हैं तो वो अभ्यर्थी यहाँ पर प्रवेश ले पाएंगे। Thank you very much.